आज के इस पीडियो लेक्चर में जी क्वेस्टन हम लोग सॉल्प करने जा रहे हैं वो 10th क्लास के चैप्टर टिक्नोमेटरी से हैं देखने में क्वेस्टन जहूर छोटा सा है लेकिन बहुत इंपोर्टन्ट है क्वेस्टन में हम लोगों को दिया है तो चैप्ट है तो चले स्टार्ट करते हैं और इस कंडिशन को प्रूब करते हैं कभी भी जब देखे प्रूब वाले क्वेस्टन होते हैं तो आम तोर पे हम लोग क्या करते हैं उस कंडिशन की एक साइट को हम लोग लेकर चलते हैं वहाँ पर वैल्यूज रखते हैं सिंप्लिफाई करते हैं तो left hand side में हमें क्या दिया है x square plus y square plus z square तो ये है condition की left hand side अब हम लोगों के पास x की value है y की value है और z की value है जैसे क्या करें इनकी values put कर देते हैं तो देखो x की जगे पर क्या रख सकते हैं r sin a cos b तो रखिए यहाँ पर r sin a into में क्या है into में है cos b और x का square है तो इसको रखिए एक bracket में और बाहर लगा दीजिए इसका square correct है plus y square है और y की value क्या है r sin a sin b तो y की जगे पर क्या रख रहा है हम लोग r sin a sin b ठीक है तो यहाँ पर रखा हम लोगों ने r sin a into में sin b और इसके उपर b square है इसको भी bracket में रखेंगे और बाहर square लगा देंगे फिर अगला term क्या है z square और z की value क्या है r cos a तो इसकी जगे पर हम लोगों ने रखा r cos a और square b square है तो हम लोगों ने bracket में रखा और square कर देंगे अब देखो इसको करते हैं हम लोग simplify हम लोग जानते हैं कि कभी भी अगर a b का hold square हम लोगों को दे रखा हो तो हम लोग उसको क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं a square और in 2 में b square मदब किसी भी number को अगर factorize किया जा सके या उसके factors दे रखे हो और बाहर उसकी power लगी हो तो individually हर factor के उपर वही power लगा दी जाती है तो यहाँ पर देखिए हम लोग कितने factors देख पा रहे हैं एक तो यह है दूसरा यह है और तीसरा यह है तो इसको बिटा इसी rule से हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं देखो r का square होगा अगला factor sine a है तो sine square a लिखेंगे अगला factor cos b है तो इसको लिखेंगे cos square b plus का sine है यही rule देखे हम लोग यहाँ पर लगा रहे है तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको लिख सकते है r square अगला factor sine a है तो इसको लिखा जा सकता है sine square a अगला factor sine b है तो इसको लिख सकते हैं sin square b और बिल्कुल इसी तरीके से इसको लिख सकते है r square और दूसरा factor cos से है तो इसको लिखा जा सकता है cos square I think कोई doubt नहीं यहां तर ठीक है अब हम लोग क्या देख रहे हैं देखें यहां पर जो दो terms हैं यह term और यह term क्या इन दो terms में कोई चीज common देख पा रहे हैं तो हम लोगों ने देखा कि भई यहां पर r square है यहां भी r square है साथ में sin square a यहां पर है और यहां भी sin square a हम लोगों ने notice किया मदब इन दो terms में क्या common है r square sin square a चले common ले लेते हैं दो टाप्स में, तो हम लोगों ने यहां रखा R square sign A square A, जब हम लोगों ने इस term में से बाहर ले लिया तो यहां पे स्टरम में क्या बचता है देखो यहां पे बचता है तब cos A square B, बिल्कुल इसी तरीके से जब इस term में से यह तो common आ गया, तब क्या बचता है यहां पर, यहां पर बचता है sign A square B, as it is रखते हैं, plus का sign है और फिर क्या है, r square cos A इसको बाद में लिख देते हैं, तो r square into में cos A रख दिया, now this can be return, देखो r square sign A, हम लोगों ने as it is रखा, और हम लोग जनते हैं sign A square theta, plus cos A square theta, क्या होता है, यह होता है, one मतब, cos A square B, plus sign A square B की जगे पर क्या रखा जा सकता है into में, one रखा जा सकता है plus, इस तरहम को as it is रखते हैं, तो इसको लिख सकते हैं, r square cos A ठीक है, further इसको one के साथ multiply करते हैं, तो बिलकुल इसी तरीके से लिख सकते हैं, r square sin A square A बन गया यह और यह वाला ड़म as it is लिख दिया r square cos A अब देखो हमारे पास फिर से दो टर्म्स है, एक टर्म बिटा यह है, और दूसरा डर्म यह है क्या इन दो टर्म्स में कोई चीज़ common है yes, बिलकुल है, देखो r square यहां भी देख रहे हैं, और r square यहां भी देख रहे हैं, तो इन दोनो टर्म्स में से हम लोग उने क्या common ले लिया, हम लोग उने ले लिया common r square, जब इस term में से r square बाहर चला गया, तो अंदर क्या बचा, अंदर बचाएगा, तब sin square a फिर plus का sign है, यहां पर plus का sign रखें, और इस term में से देखो r square तो बाहर चला गया, तो क्या बचा है, cos square a, तो यहां पर हम लोग उने रख दिया, cos square a, और bracket कर दिया, close so this equal to r square और फिर से हम लोग देखें, तो यहां पर वही identity, sin square theta plus cos square theta क्या लिखा जा सकता है, इसकी जगह पर लिख सकता है, हम लोग one, और जब one का multiply r square के साथ में करेंगे, तो क्या मिलेगा, r square, और यही देखिए हम लोगों की right hand side आ गई left hand side को लेकर चलेते और हम लोग right hand side लेकर आ जाते हैं, ठीक है, इसका मदब हम लोगों ने प्रूब कर दिया कि left hand side और right hand side दोनों ही sides कैसी है equal है, तो मुझे उमीदे students कि आप लोगों के question अच्छे से समझा गया होगा, अगर ऐसा है तो please video को like कर दें, चैनल को subscribe करना बाकी के इसी तरीके के interesting questions के लिए playlist में चोले जाएए, already इस तरीकी के बहुत सारे questions मैं ने upload किये हैं, मैं फिर से आता हूँ एक नए question, एक नए concept के साथ में, till then keep learning and thank you for watching this video